Hey guys, this is Rahul और फाइनली आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे SQL and PL SQL के लेक्चर्स। तो जैसा कि काफ़ी लोगों का कहना था कि SQL and PL SQL के लेक्चर्स लाओ, तो मैंने भी सोचा कि आज से क्यों ना स्टार्ट किया जाए। तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि आपको सिक्स सेम में जो पेपर टू है वो है आपका SQL and PL SQL। तो आपके सिलेबस में इसमें कौन कौन से टॉपिक्स कवर किए गए हैं आज हम लोग उसके बारे में डिस्कस करेंगे और एक बेसिक नॉलेज SQL के बारे में हम लोग आज लेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको जो RDMS है, means relational database management system, वो है आपको oracle. ओके, तो oracle में ही आपको SQL and PL/SQL पढ़ना है। तो RDBMS और भी होते हैं, जैसे आप लोगों ने MySQL नाम सुना होगे, MSSS सुने होगे, इन्फॉर्मिक्स सुने होगे, तो ये भी अलग अलग RDMS है, लेकिन आपको यहाँ पे यूज़ करना है oracle का। ओके, तो अभी देखते हैं इसका सिलेबस। तो देखिए आपको सिक्स एम में जो आपका पेपर वन है वो कंपाइलर कंस्ट्रक्शन है, जिसके ऊपर आपको सिर्फ Theory Parts है कंपाइलर कंस्ट्रक्शन का। लेकिन जो आपको पेपर टू है वो है आपको SQL and PL/SQL। ठीक है, आपको SQL और PL/SQL पढ़ने के पहले एक काम करना होगा, आपको जो फिफ्थ सेम में जो Database Management System है जिसका आपको Theory Part और जो बेसिक नॉलेज आपको जो दिया गया है वो आपके फिफ्थ सेम में है। जैसा कि आप लोग देखोगे, जैसे आपको फिफ्थ सेम में जो Database Management System है उसमें DBMS क्या होता है और रिलेशनल मॉडल क्या होता है, फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या होती है, आपको पढ़ना होगा। ठीक है, then after you can move on SQL and PL/SQL। So देखते हैं कि आपको SQL और PL/SQL में क्या है। सबसे पहले आपको यूनिट वन में आपको कोड्स रूल दिए हुए हैं, ठीक है, कि जो डेटाबेस मैनेजमेंट होता है उसमें जो आपका डेटा को कैसे अरेंज करना है, ठीक है, उसके कुछ रूल्स है, तो आपको कोड्स रूल में आपको बताया गया है। फिर उसके बाद में आपको oracle डेटाबेस ऑब्जेक्ट क्या होता है, सब लैंग्वेज ऑफ SQL क्या होती है, डेटा टाइप्स, ऑपरेटर्स, इसके बारे में पढ़ना है। Then उसके बाद में हम लोग DDL statement देखेंगे कि आपका टेबल कैसे क्रिएट किया जाता है, ठीक है, कैसे उसको ड्रॉप किया जाता है, कैसे अल्टर किया जाता है आपके टेबल को। Then after D DML statements दिए जिसमें आपको select statement, insert, update, delete, working, ये सारे स्टेटमेंट्स क्या होते हैं हम लोग इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Then इसमें DCL और TCL statements है, ग्रांट, रिवोक, ये सब क्या होता है हम लोग देखने वाले हैं। ओके, then unit two है, उसमें आपको व्यूज़ के बारे में बताया गया है। व्यूज़ में आपको क्रिएटिंग व्यूज़, ड्रॉपिंग व्यूज़, ये क्या होती है इसके बारे में हम लोग देखेंगे। Then आपको PL/SQL चालू हो जाता है आपकी यूनिट टू से, जिसमें आपको PL/SQL की प्रोग्रामिंग पढ़ना है। ठीक है, PL/SQL में असल में होता क्या है कि आपकी प्रोग्रामिंग होती है जिससे आप लोग जो डेटा जो आप मैनिपुलेट कर सकते हो Database Management System में, वो होती है आपको PL/SQL। Then उसके बाद आपको यूनिट थ्री दिया है जिसमें एक्सेप्शनल हैंडलिंग है। एक्सेप्शनल हैंडलिंग तो आप लोगों ने पढ़े होंगे, अगर कुछ आपकी एरर्स आते हैं तो उस एरर को कैसे रिजॉल्व करना है, ठीक है, और उसको कैसे हैंडल करना है वो आपको एक्सेप्शनल हैंडलिंग में दिया है। जैसे उसमें प्री डिफाइंड एक्सेप्शंस दिए, जैसे अगर पहले से अगर आ, कुछ एरर्स जो नॉर्मली आते हैं, ठीक है, वो एरर आपको पढ़ने हैं, ठीक है। और कुछ और भी चीज़ें इसमें काफ़ी सारी, जैसे कर्सर्स हो गया, ठीक है, कर्सर्स के बारे में आपको पढ़ना होगा, प्रोसीजर्स पढ़ना होगा। देन इसके बाद में आपको यूनिट फोर है जिसमें आप लोग पढ़ोगे फंक्शंस और ट्रिगर्स के बारे में, ठीक है। तो फंक्शन कैसे बनाना है और ट्रिगर कैसे बनाना है ये हम लोग यूनिट फोर में देखेंगे। तो अगर इसमें अगर मैं सबसे इंपॉर्टेंट अगर यूनिट बोलूँ तो यूनिट वन है। अगर आपको यूनिट वन अगर अच्छे से अगर आपको समझ जाता है तो आपको बाकी यूनिट्स आराम से समझ जाएंगे, और बाकी यूनिट को आप बिना यूनिट वन पढ़े आप लोग पढ़ भी नहीं सकते, ओके। तो यूनिट वन बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है जिसमें आप लोग SQL का सारा जो क्यूरीज है, ठीक है, कि टेबल कैसे क्रिएट किया जाता है, टेबल कैसे ड्रॉप किया जाता है, उसमें डाटा को कैसे मैनिपुलेट किया जाता है, ये सारा आपको यूनिट वन में है, ओके। तो ये हो गया आपका Nagpur University का सिलेबस सेमेस्टर सिक्स का पेपर टू का SQL and PL SQL, okay. जैसे कि आप लोग अगर नीचे अगर देख पा रहे होगे सिलेबस में कि जो टेक्स्ट बुक्स है आप लोग कौन सी टेक्स्ट बुक रेफर कर सकते हो, तो इसमें आपको ये है understanding oracle by Evan Byros. आप लोग ये वाली जो oracle की जो बुक है उसको आप लोग रेफर कर सकते हो। और भी कुछ इसमें रेफरेंस दिए गए, जैसे डेटाबेस सिस्टम यूजिंग oracle है, एक है database management system complete practical approach by Sharad Maheshwari और रुचिन जैन, और एक है doctor P S Deshpande SQL and P S P L S Q L for Oracle ten G black book. Actually हम लोग अभी इलेवन जी में जो आपका जो क्यूरीज है वो हम लोग रन करने वाले हैं, ओके। इसमें हम लोग टेन जी का यूज़ नहीं करेंगे। देन फोर्थ है आपको Scott woman programming P L S Q L T M H, इसमें आप लोगों को सिर्फ प्रोग्रामिंग रहेगी PL/SQL की, okay. S Q L and P L S Q L अलग है, ठीक है। SQL का मीनिंग क्या होता है? SQL का मीनिंग होता है सिक्वेंशियल क्यूरी लैंग्वेज, ओके, या फिर आप लोग उसको स्ट्रक्चर्ड क्यूरी लैंग्वेज भी बोल सकते हो, जिसका यूज काय के लिए होता है कि डाटा को मैनिपुलेट करने के लिए, ठीक है, डाटा को कैसे रिट्राइव करना है, कैसे आप लोगों को डाटा इंसर्ट करना है, टेबल वगैरह कैसे बनाने हैं, ये चीज़ आपको यूज आती है SQL में। बट PL/SQL में क्या होता है, आप लोग प्रोग्रामिंग करते हो आपके डेटा से रिलेटेड, ठीक है। जैसे कि PL/SQL बिल्कुल वैसा ही है जैसा आप लोगों ने सी प्लस प्लस वगैरह में जो देखे हो, लेकिन इसमें उतने स्टेटमेंट्स यूज़ नहीं होते, लेकिन इटरेटिव कंडीशनल स्टेटमेंट्स यहाँ पर भी यूज़ होते हैं, ठीक है, आपके PL/SQL में। तो PL/SQL एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ओके, SQL की। सो ये हो गया आपका सिलेबस। आपको इसमें कुछ प्रैक्टिकल्स भी है, जैसे आपको अगर सिक्स सेम में अगर प्रैक्टिकल की अगर बात की जाए तो आपको SQL के प्रैक्टिकल्स है, जिसमें देखिए आप देख सकते हैं DDL स्टेटमेंट्स का प्रैक्टिकल है, create the table invoice, table कैसे बनाना है, ठीक है, उसमें डेटा कैसे पुट करना है।
और ऐड ड्रॉप कंस्ट्रेंट वगैरह, ये सारी चीज़ें D M L statement, D C L, T C L, ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें आपको प्रैक्टिकल में दी है। ज़्यादातर ये जो है आपको फर्स्ट यूनिट में समझ जाएगा। फिर आपको व्यू कैसे क्रिएट करना है, कर्सर कैसे क्रिएट करना है, प्रोसीजर कैसे क्रिएट करना है, फंक्शन कैसे क्रिएट करना है और ट्रिगर कैसे क्रिएट करना है, ये सभी आपको आपके प्रैक्टिकल में है। ओके, तो आपको अगर प्रैक्टिकल में अगर बोला जाए तो आपको SQL and PL/SQL की है, क्योंकि जो आपका पेपर वन है कंपाइलर कंस्ट्रक्शन, उसमें सारा पूरा Theory Part है। ओके, सो ये हो गया आपका सिलेबस। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि oracle इलेवन जी आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपके पास अगर लैपटॉप होगा तो आप लोग घर पे भी उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो उसको कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल करना है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पे बताऊंगा। तो इस वीडियो में मैं आपको सिलेबस बता चुका हूँ। आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको सिलेबस के लिंक दे दूंगा, आप लोग वहाँ से सिलेबस को डाउनलोड कर सकते हो। Okay, then after installation lecture हम लोग स्टार्ट करेंगे SQL के बारे में पढ़ना। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Take care, bye bye.